आज में शहर में एक बार फिर चोर गिरो सक्रिय नजर आ रहे हैं। आने वाले त्योहारी सीजन को देखते हुए चोरों ने पहले ही अपनी तयारियां तेज कर दी हैं। और पुलिस की तयारियों की पोल खोल दी। शहर के कृषिनगंस्ताना शेतर इस्तित ज्वेलर्स की दुकान का शटर काटकर चोरों ने हजारों की चांदी पार कर ली। वहीं पढ़ाओ बाजार में दो मोबाईल की दुकानों के ताले तोड़कर चोर फरार हो गए। आजमे पर ले गए। इसी दौरान देर रात चोरों ने शटर काटकर चांदी के गहने वह अलग-अलग वस्तुय पार कर ली। इसकी सूचना सुबह पडोसी ने दी। वहां पहुचने पर दुकान के सारे शोकेस खाली मिले। जिसकी शिकायत क्रिशनगंस्ताना पुलिस को दी है कर रात तो अग्या चोरों दौरा यहां पर दो लगे थे चांदी के पाज़े में थी, कड़े से, प्रास्विक से, पात्मिया थी, वो हैंने एक सतर काटके और लगे, फिर आगे जाके पकड़े बेगे थे, माल तो अब अन्जाज नहीं है पुला है, माल बहुत जाता है, म चोर तीन जने थे, तीन यह चार होंगे, लोके में चार बढ़े थे, यह में जोगान सीनी लोगार में है, एंके जोरस के नाम से है, में क्या दो तो यह था परसन, वहां से में माल रेका है था, फ्लाक बेर लाटका, फड़ा बहुत माल में घरभे ले गया, बाकी के माल ही पड़ा था, तो उसमें तक यह तो चानी के रूटियां बोक्स था, एक भी चुडियां मों बोक्स था, और बच्चे बच्ची कड़े थे, पास्में थी, पाजी भी जोडियां थी, यह पूरा माल हो दे गए, फिर वह सुबा कोई यह से घुमने नकलते हैं, उन्हों में शेतर के कलक्टावर थाना शेतर इलाके में इस्तित, बाजार की दो दुकानों पर भी चोर हाथ साव करने पहुचे, और सरीय से दो मोबैल की दुकानों के ताले तोड़ दिये, लेकिन इसी दोरान किसी की आने पर वह सरीय चोड़कर मौके से फरार हो गए, गनिमत रही कि दोनों दुकानों में रखे लाकों के माल बच गए पर अलग-अलग इलाकों में हुई चोरी की वार्दात से लोगों में नाराजगी दिखाई दे रही है